आखिर आपके इन्वेस्टमेंट्स के portfolio में कितने शेयर्स होने चाहिए? दो, चार, पाँच, छह, दस, बारह, कितने? पता करने वाले हैं आज की इस वीडियो में। जब भी हम लोग stockmarket में इन्वेस्टमेंट करने की प्लानिंग करते हैं तो हमारे सामने सबसे बड़ा सवाल ये होता है कि आखिर कितने कंपनीज के शेयर्स में हम लोगों को इन्वेस्टमेंट करना है। इन्वेस्टमेंट्स को लेकर एक कहावत बहुत ज्यादा फेमस है, वो ये है कि don't put all your eggs in one basket. इसका मतलब साफ है कि आप जितने भी अमाउंट का इन्वेस्टमेंट करते हैं वो आपको एक ही जगह पर नहीं करना है। लेट्स अगर आप लोगों ने किसी एक कंपनी के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट किया और वो कंपनी के शेयर्स ने अच्छी ग्रोथ दिखाई तब आपको प्रॉफिट होगा, लेकिन वहीं पर उस कंपनी के शेयर्स अगर नेगेटिव परफॉर्म करते हैं तो यहाँ पर आपको बहुत ज्यादा लॉसेस हो सकते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में आपका diversification करना ही बेस्ट ऑप्शन होता है। लेकिन आप कौन-कौन सी कंपनी के सेक्टर में इन्वेस्टमेंट करेंगे, कहां पर इन्वेस्टमेंट करेंगे, इसके ऊपर बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होती है। तो आपके portfolio में कितने कंपनीज के शेयर्स होने चाहिए ये डिपेंड करता है आपके इन्वेस्टमेंट के होराइजन पर, और इसी के साथ साथ आप कितने अमाउंट का रिटर्न कमाना चाहते हैं और आपके इन्वेस्टमेंट की सेफ्टी क्या होनी चाहिए, इसके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कितने शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करना है। अगर आप market में किसी से advice लेने जाएंगे तो वो कहेंगे कि दस शेयर्स होने चाहिए, कोई कहेगा कि पांच शेयर होने चाहिए एटलीस्ट, या कोई कहेगा कि पंद्रह या बीस शेयर होने चाहिए। डिपेंड करता है कि आपके इन्वेस्टमेंट का कैपिटल कितना है। सबसे पहला फैक्टर आपका ये कहता है कि आप कितना रिस्क ले सकते हैं और आपके पास इन्वेस्टमेंट करने के लिए अमाउंट कितना है। सेकंड फैक्टर कहता है कि जब भी आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको किसी भी पर्टिकुलर सेक्टर के मल्टीबैगर शेयर्स को फाइंड आउट करना है, क्योंकि अगर आप मल्टीबैगर शेयर में इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपको फ्यूचर में अच्छे रिटर्न्स कमाने को मिलेंगे। वहीं पर अगर आप किसी ऐसी कंपनी के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करेंगे जिस कंपनी के फंडामेंटल ज्यादा स्ट्रांग नहीं है, तो ऐसी कंपनी के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करके आपको लॉसेस हो सकते हैं। इसके अलावा जब भी आप stockmarket में इन्वेस्टमेंट करेंगे या अपने इन्वेस्टमेंट का portfolio क्रिएट करेंगे तो आपको हमेशा ही ध्यान रखना है कि आपके portfolio में जो रिस्क है वो बहुत ही कम होना चाहिए। मतलब आपको उन कंपनीज के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करना है जहां पर आपके प्रिंसिपल की सेफ्टी हो, मतलब कुछ ऐसी कंपनीज जिनके शेयर्स की वैल्यू उतनी ज्यादा फ्लक्चुएट ना होती हो और फ्यूचर में आपको अच्छे रिटर्न्स भी कमाने को मिले। लेकिन अगर आप जानना चाहते हैं कि आपके इन्वेस्टमेंट के portfolio में कितने शेयर्स होने चाहिए तो इस सवाल का जवाब market में किसी के पास नहीं होगा, because क्योंकि सारी चीजें डिपेंड करती हैं आपके इन्वेस्टमेंट क्राइटेरिया पर और आपके रिटर्न्स के क्राइटेरिया पर। और जब भी आप अपने इन्वेस्टमेंट के portfolio को क्रिएट करेंगे तो यहाँ पर आप अपने इन्वेस्टमेंट के portfolio को कस्टमाइज कर सकते हैं। अगर आप market में दस कंपनी के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो दस कंपनी के शेयर्स में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अगर आपके पास इन्वेस्टमेंट करने के लिए अमाउंट ज्यादा है तो आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं पच्चीस शेयर्स में भी। डिपेंड करता है कि आपको कितने अमाउंट का इन्वेस्टमेंट करना है और कितने कंपनीज के शेयर्स को आप बाय कर सकते हैं। लेकिन आपने जिस तरीके से इन्वेस्टमेंट के portfolio को क्रिएट किया है आपको पता कैसे चलेगा कि उस portfolio से आपको अच्छे रिटर्न्स कमाने को मिलेंगे। तो यहाँ पर आपके लिए कुछ रिकमेंडेशन है जिसे आप फॉलो करेंगे तो आप आपके इन्वेस्टमेंट के portfolio को अच्छे से क्रिएट करेंगे। जब भी आप अपने इन्वेस्टमेंट के portfolio को क्रिएट करें तब आपको ये पता होना चाहिए जितने भी कंपनीज के शेयर्स में आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उन सभी कंपनीज के फंडामेंटल्स आपने थरली पढ़े हो, और तो और आपको उतने ही कंपनीज के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करना है जितने का मैनेजमेंट आप रख सके। अगर आप ज्यादा कंपनीज के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट कर लेंगे, अपने portfolio को ओवर डाइवर्सिफाइड कर लेंगे, तब यहाँ पर आपको अच्छे रिटर्न्स कमाने को नहीं मिलेंगे। और ये भी हो सकता है कि आपको आपके इन्वेस्टमेंट के portfolio को मैनेज करने में बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम्स हो। तो आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं और होप करता हूं कि आज की वीडियो का कंटेंट आपको वैल्यूएबल लगा होगा। अगर आपने आज के इस वीडियो से कुछ नया सीखा है तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और इसी के साथ साथ अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं आपको मिलूंगा अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए signing off, happy investing and good bye.